आइए अब हम जानते हैं दुर्बल विद्युत अपघट्य यानी कि दुर्बल अम्लों तथा दुर्बल क्षारकों के आयनन स्थिरांक की गणना किस प्रकार से की जाती है। यहाँ पर हम बता दें कि दुर्बल विद्युत अपघट्यों का आयनन बहुत ही कम होता है और हम जानते हैं कि इसे हमने पहले उदाहरण के द्वारा समझा है कि जो दुर्बल विद्युत अपघट्य होते हैं वो बहुत ही कम, लगभग 2 से 10% तक ही आयनित होते हैं और इसीलिए दुर्बल विद्युत अपघट्टों के आयनन स्थिरांक या वियोजन की मात्रा की गणना करने के लिए ओस्टवाल्ड नामक वैज्ञानिक ने एक नियम प्रतिपादित किया। उनके अनुसार किसी भी दुर्बल विद्युत अपघट्य, चाहे वह अम्ल हो या फिर क्षार हो, किसी भी दुर्बल विद्युत अपघट्य के लिए उसकी वियोजन की मात्रा उसकी तो तनुता या डाइल्यूशन के वर्गमूल के समानुपाती होती है। या दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि किसी भी दुर्बल विद्युत अपघट्य की वियोजन की मात्रा उसकी तनुता के समानुपाती होती है या फिर उसकी सांद्रता यानी कि के व्युत्क्रमानुपाती होती है, क्योंकि हम जानते हैं कि जो डाइल्यूशन होता है वो समानुपाती होता है वन बाई कंसंट्रेशन के। तो यहाँ पर जो डाइल्यूशन है वह समानुपाती है वन बाई कंसंट्रेशन के। तो हम ये भी कह सकते हैं कि किसी भी दुर्बल विद्युत अपघट्य के लिए जो वियोजन की मात्रा है उसके कंसंट्रेशन के व्युत्क्रमानुपाती होती है। कैसे होती है इसे हम जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हम उदाहरण लेते हैं एक दुर्बल विद्युत अपघट्य दुर्बल अम्ल का। हम जानते हैं जैसे कि ये कोई एसिटिक एसिड हो सकता है या फिर ये हाइड्रोजन साइनाइड हो सकता है, जो कि दुर्बल विद्युत अपघट्य होते हैं। तो एक दुर्बल विद्युत अपघट्य मान लीजिए हमारे पास है एच एक्स, हम कॉमन ले रहे हैं, और जब हम इसका जलीय विलयन बनाते हैं तो इसका, चूंकि इसका आयनन कम होता है, दुर्बल विद्युत अपघट्य का आयनन कम होता है, और इसीलिए तो यह जो प्रोसेस होती है वह रिवर्सिबल होती है और यहाँ पर EQUILIBRIUM स्थापित होता है, साम्यावस्था स्थापित हो पाती है। तो यहाँ पर जो दुर्बल विद्युत अपघट्य होता है, मान लीजिए यह एच एक्स है, जब इसे हम जल में घोलेंगे तो यह टूट जाता है हाइड्रोजन आयनों में, और ये जो हाइड्रोजन आयन है काफ़ी सक्रिय होते हैं तो वो जल के अणुओं के द्वारा ग्रहण कर लिए जाते हैं और इस तरह से हमें प्राप्त होते हैं hydronium ion S three O plus ion. और साथ ही साथ जो दूसरा भाग होता है, जो ऋण आवेशित आयन होता है, वह होता है एक्स माइनस आयन।
अब ये इस प्रकार की जो प्रारंभिक, अ, सांद्रता यहाँ पर होगी, तो मान लीजिए यहाँ पर जो दुर्बल, अ, अम्ल है उसकी प्रारंभिक सांद्रता सी मोल पर लीटर है। उसी तरह से चूँकि यहाँ पर, अ, शुरू में जो अभिक्रिया के प्रारंभ में प्रोडक्ट नहीं होंगे, इसलिए यहाँ पर हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता साथ ही साथ यहाँ पर एक्स माइनस आयन की सांद्रता दोनों ही शून्य होगी। जैसे जैसे अभिक्रिया आगे बढ़ती है यहाँ पर, अ, जो दुर्बल विद्युत अपघट्य चूँकि बहुत कम, अ, आयनित होंगे, इसलिए इनकी बहुत ही कम मात्रा वियोजित हो रही है और मान लीजिए ये जो मात्रा है वह अल्फा है, वह वियोजित होकर प्रोडक्ट में परिवर्तित होती है। तो जिस तरह से यहाँ पर, अ, चूँकि यहाँ पर, अ, सी मोल, यहाँ पर, अ, मोलर सांद्रता सी है और इसीलिए इसमें से वियोजित होने वाले जो अल्फा, अ, है उसकी मात्रा, अ, को हम ले लेते हैं सी अल्फा। तो यहाँ पर, अ, उसी तरह से, अ, यहाँ पर जो वियोजित होने वाले के बनने वाले प्रोडक्ट की मात्रा हो जाएगी, अ, सी, अ, अल्फा और उसी तरह से एक्स माइनस की सांद्रता भी हो जाएगी सी अल्फा। तो यहाँ पर साम्यावस्था में जो हमारे पास जो सांद्रता प्राप्त होगी वो चूँकि यहाँ पर जो मूल, अ, सांद्रता थी उस सी में से सी एक्स सांद्रता निष्कासित हो चुकी है, वियोजित हो चुकी है, इसलिए बची हुई सांद्रता जो होगी वो हो जाएगी सी माइनस सी एक्स के, सी अल्फा के। और इसी तरह से हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता सी अल्फा तथा एच एक्स माइनस की सांद्रता भी हो जाएगी सी अल्फा। अब इसके लिए, अ, चूँकि यह, अ, अ, दुर्बल अम्ल है और इसके लिए जो साम्य स्थिरांक हो जाएगा वो हो जाएगा के ए। तो साम्य स्थिरांक के ए ये is equal to हो जाएगा C alpha into C alpha by C minus C alpha. अब यहाँ पर, अ, सी अल्फा दोनों मल्टीप्लाई होंगे तो यहाँ पर हो जाएगा C square alpha square by, यहाँ पर हम सी को कॉमन निकाल लेते हैं नीचे, तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा C into one minus alpha. अब ऊपर सी स्क्वायर है और नीचे सी है, इसमें से ऊपर वाला एक सी और नीचे वाला सी आपस में कैंसिल हो जाएँगे और ये हमारे पास जो फाइनल, अ, वैल्यू मिलेगी वो हो जाएगी C alpha square minus one minus alpha. तो यहाँ पर जो के ए की वैल्यू, के ए का मान हमें जो मिल रहा है वह मिल रहा है K A is equal to C alpha square by one minus alpha. अब यहाँ पर हम देखें कि चूँकि हमारा जो विद्युत अपघट्य है एक दुर्बल अम्ल है और दुर्बल अम्ल होने पर जो अल्फा है वियोजन की मात्रा बहुत ही ज़्यादा कम है और इस स्थिति में हम जो वन माइनस अल्फा है उसमें से अल्फा को नेग्लेक्ट कर सकते हैं और इस स्थिति में यहाँ पर जो उसकी वैल्यू वन माइनस अल्फा है वह वन के बराबर हो जाती है। तो इस स्थिति में यहाँ पर जो हमारा जो नया इक्वेशन हमें मिल जाएगा वो हो जाएगा केवल C, K A is equal to C alpha square.
अब यहाँ पर यदि हम अल्फा की वैल्यू निकालें, यानी कि वियोजन की मात्रा को यदि हम निकालते हैं तो ये अल्फा स्क्वायर, अल्फा स्क्वायर ये बराबर हो जाएगा के ए बाय सी के। और यदि हम अल्फा निकालते हैं तो अल्फा is equal to हो जाएगा under root K A by C के। तो यहाँ पर स्पष्ट दिख रहा है कि जो वियोजन की मात्रा अल्फा है वह सी के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी कि जो अल्फा है वो is equal to है वन बाय रूट सी के। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो वियोजन की मात्रा होती है या किसी दुर्बल विद्युत अपघट्य के लिए जो चाहे वो अम्ल हो या क्षार हो, उसके लिए जो वियोजन की मात्रा होती है वह सांद्रता के व्युत्क्रमानुपाती होती है, जबकि तनुता के समानुपाती होती है। इसका मतलब यह हुआ कि यदि विलयन सांद्र होगा, यानी कि सी की वैल्यू बढ़ेगी तो दुर्बल विद्युत अपघट्य के वियोजन की मात्रा कम हो जाएगी, अल्फा की वैल्यू कम हो जाएगी। दूसरी ओर यदि जैसे जैसे कंसंट्रेशन कम होता जाएगा वैसे वैसे यहाँ पर अल्फा की वैल्यू बढ़ती जाएगी। और एक स्थिति पर जब C is equal to zero हो जाएगा, यानी कि कंसंट्रेशन शून्य हो जाएगा, उस समय वियोजन की मात्रा अल्फा की वैल्यू वन हो जाएगी, मतलब वो अपने उच्चतम मान पर पहुँच जाएगी। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो दुर्बल विद्युत अपघट्य होते हैं उनके लिए वियोजन की मात्रा मात्रा तनुता बढ़ाने पर बढ़ती है, जबकि जो प्रबल विद्युत अपघट्य हैं उन पर इसका कोई असर नहीं होता, क्योंकि हम जानते हैं कि जो प्रबल विद्युत अपघट्य होते हैं वो किसी भी सांद्रता में लगभग 100% आयनित हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो बहुत कम उनकी जो सांद्रता होती है, तनुता बढ़ाने पर जो प्रबल विद्युत अपघट्य होते हैं उनकी सांद्रता में बहुत कम परिवर्तन देखने को मिलता है, लेकिन जो दुर्बल विद्युत अपघट्य होते हैं उनकी जो वियोजन की मात्रा है वह सांद्रता बढ़ाने के साथ कम होती है, लेकिन तनुता या डाइल्यूशन जैसे जैसे हम बढ़ाते हैं तो उनके वियोजन की मात्रा में वृद्धि होती जाती है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि किसी निश्चित तापमान पर के ए का मान अम्ल के, क्योंकि यहाँ पर जो यदि हम मोलर सांद्रता को ले, दुर्बल विद्युत अपघट्य के मोलर सांद्रता के ए को लेते हैं और इसे मोलर सांद्रता के रूप में अभिव्यक्त करते हैं तो ये हो जाएगा हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता इंटू एक्स माइनस की सांद्रता बाई एच एक्स की सांद्रता की। तो यहाँ पर स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि जो मोलर सांद्रण है, यहाँ की के ए की जो वैल्यू है वह हाइड्रोजन आयन की सांद्रता के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है।
तो इस तरह से जैसे जैसे के ए का मान किसी निश्चित तापमान पर जैसे जैसे के ए के मान में वृद्धि होती जाएगी वैसे वैसे एच एक्स की प्रबलता भी बढ़ती जाएगी, क्योंकि के ए, क्योंकि एच एक्स की प्रबलता बढ़ती जाएगी, क्योंकि हम जानते हैं कि किसी भी अम्ल की प्रबलता उसमें उपस्थित हाइड्रोजन आयन की सांद्रता पर निर्भर करती है। क्योंकि यहाँ पर के ए की वैल्यू बढ़ रही है यानी कि हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ रही है, और हाइड्रोजन आयन की सांद्रता बढ़ेगी यानी कि जो अम्ल है उसकी प्रबलता में वृद्धि होगी। यानी कि हम कह सकते हैं कि किसी निश्चित तापमान पर जो के ए का मान है वह अम्ल की प्रबलता की माप होती है, अर्थात के ए का मान जितना अधिक होगा अम्ल उतना ज़्यादा प्रबल होगा। साथ ही साथ जो, जो के ए है एक विमा रहित राशि होती है और इसमें सभी स्पीसीज की सांद्रता यहाँ पर इस समय जो जितनी भी स्पीसीज होंगी उनकी सांद्रता, जैसे कि यहाँ पर एच एस की सांद्रता हुई या फिर हाइड्रोनियम आयन की सांद्रता हुई या फिर हाइड्रोक्सिल आयन की सांद्रता, सभी की सांद्रता निश्चित होती है, वन मोल पर लीटर या वन मोलर ली जाती है। आइए अब हम जानते हैं कुछ दुर्बल अम्लों के आयनन स्थिरांक के बारे में। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि हाइड्रोजन फ्लोराइड एच एफ, इसके लिए आयनन स्थिरांक का मान होता है three point five into ten to the power minus four. इसी तरह से जो नाइट्रस अम्ल है इसके लिए आयनन स्थिरांक का मान होता है four point five into ten to the power minus four. तो यहाँ पर हम दिखा देख रहे हैं कि इनका ये जो सभी हैं वो दुर्बल अम्ल की श्रेणी में आते हैं। इसी तरह से जो फार्मिक एसिड है उसके लिए आयनन स्थिरांक होता है one point eight into ten to the power minus four के। इसी तरह से एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड इसके लिए आयनन स्थिरांक का मान होता है one point seven four into ten to the power minus five. यहाँ पर यह दर्शाता है कि जो आयनन स्थिरांक एसिटिक एसिड का आयनन स्थिरांक है वो फार्मिक एसिड के आयनन स्थिरांक की तुलना में कम है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर एसिटिक एसिड फार्मिक एसिड की तुलना में कम अम्लीय होगा या कम सांद्र होगा या कम प्रबल होगा। इसी तरह से हम और भी अम्ल ले सकते हैं, जैसे कि वीक अम्ल है हाइड्रोजन साइनाइड। जो हाइड्रोजन साइनाइड के लिए इसका मान होता है 4.9 point nine into ten to the power minus eleven. इसी तरह से बेंजोइक एसिड है C six H five C O O H, इसके लिए जो आयनन स्थिरांक है इसका मान होता है 6.5 point five into ten to the power minus five, जो दर्शाता है कि ये भी एक दुर्बल अम्ल होगा। इसी तरह से यहाँ पर हम फिनॉल ले सकते हैं, phenol C six H five O H, इसके लिए जो आयनन स्थिरांक होता है इसकी वैल्यू होती है one point three into ten to the power minus ten, जो ये दर्शाता है कि ये बहुत ही कम अम्लीय प्रवृत्ति के होते हैं, बहुत ही दुर्बल प्रवृत्ति के होते हैं।
आइए अब इसी तरह से हम एक दुर्बल क्षारक का उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक दुर्बल क्षारक है MOH। जब हम इसे, इसका वियोजन करते हैं, इसे जल में घोलते हैं, तो यह अपने आयनों में टूट जाता है। यह हो जाएगा M plus आयन और OH माइनस आयन। यदि हम यहाँ पर देखें कि मान लीजिए जो हमारे पास अभिकारक है उनकी प्रारंभिक सांद्रता सी मोल पर लीटर है, जो क्षारक है उसकी प्रारंभिक सांद्रता है, और चूंकि हमारे पास अभी प्रोडक्ट, अभी की अभिक्रिया की जो प्रारंभिक स्थिति होती है उसमें प्रोडक्ट के मान नहीं होंगे और इसलिए वहां पर इनकी जो मोलर सांद्रता होगी वह शून्य होगी। और यहाँ पर मान लीजिए कि कुछ समय के पश्चात जो सांद्रता में से कुछ मात्रा वियोजित होकर प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाती है, यानी कि ये जो वियोजन की मात्रा है वो यहाँ पर है सी अल्फा। तो इस तरह से एक साम्यावस्था पर, साम्यावस्था स्थिति पर जो फाइनल जो सांद्रता होगी वह हो जाएगी सी माइनस सी अल्फा। और इसी तरह से जो हमारे पास प्रोडक्ट है यानी कि M plus positive ion की कंसंट्रेशन वो हो जाएगी सी अल्फा, और इसी तरह से OH माइनस आयन है उनकी कंसंट्रेशन भी हो जाएगी सी अल्फा। पुनः यदि हम लिखते हैं K B is equal to, यहाँ पर हम निकालेंगे, इसको वैल्यू पुट करते हैं तो यहाँ पर हमें फिर से मिलेगा सी स्क्वायर अल्फा का square by C into one minus alpha, और यहाँ पर ऊपर और नीचे से दोनों जगह से एक एक सी कैंसिल हो जाएंगे। तो इस तरह से के बी की जो फाइनल वैल्यू हमको मिलेगी वो मिलेगी सी अल्फा का square minus one minus alpha, जो कि बिल्कुल दुर्बल अम्लों की तरह है। और यहाँ पर भी हम जान सकते हैं कि जो इसे आगे जब हम कैलकुलेट करेंगे और इसमें वियोजन की मात्रा निकालेंगे तो हमें पता चलेगा कि जो वियोजन की मात्रा है वह चूंकि यह भी एक दुर्बल विद्युत अपघट्य है, एक दुर्बल क्षार है, और इसलिए इसकी जो वियोजन की मात्रा निकलेगी वह कंसंट्रेशन के व्युत्क्रमानुपाती होगी, जबकि तनुता यानी कि डाइल्यूशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी। तो इसका मतलब फिर से एक बार स्पष्ट होता है कि जो भी दुर्बल विद्युत अपघट्य होते हैं, चाहे वह दुर्बल अम्ल हो या फिर दुर्बल क्षार हो, जब उनका आयनन होता है तो उनकी वियोजन की मात्रा कंसंट्रेशन बढ़ाने पर कम होती है, जबकि तनुता बढ़ाने पर या डाइल्यूशन बढ़ाने पर बढ़ती है। इसी तरह से यहाँ पर 298 केल्विन टेम्परेचर पर हमारे पास कुछ क्षारकों के आयनन स्थिरांक की वैल्यू है।
जिनके आधार पर हम इनकी आपस में तुलना कर सकते हैं कि कौन दूसरे से अधिक क्षारकीय प्रवृत्ति रखेगा। तो यहाँ पर हम जैसे देख सकते हैं डाईमेथिल एमीन, यहाँ पर C H three whole twice N H, और इसके लिए जो आयनन स्थिरांक की वैल्यू होती है वो होती है three point four into ten to the power four. इसी तरह से यहाँ पर हम यदि ट्राई एथिल एमीन ले लें तो यहाँ पर C two H five whole thrice N, और इसके लिए जो आयनन स्थिरांक है उसकी वैल्यू होती है six point four five into ten to the power minus five, जो ये दर्शाती है कि वह डाईमेथिल एमीन की तुलना में कम क्षारकीय प्रवृत्ति रखेगा, यानी कि दुर्बल क्षारक होगा। इसी तरह से हम अमोनिया ले लेते हैं तो अमोनिया के लिए जो आयनन स्थिरांक की वैल्यू होती है वह होती है one point seven seven into ten to the power minus five. इसी तरह से जो पिरिडीन, जिसे हम क्षारकीय पदार्थ के रूप में जानते हैं, इसके लिए आयनन स्थिरांक का मान होता है one point seven seven into ten to the power minus nine, जो यह दर्शाता है कि यह अमोनिया की तुलना में कम क्षारकीय प्रवृत्ति रखता है या दुर्बल क्षारक है। इसी तरह से हमारे पास एनिलीन, जो प्राथमिक एमीन है, aniline C six H five N H two, या फिर हम यूरिया की क्षारकता या आयनन स्थिरांक की तुलना के द्वारा हम इनकी क्षारकता की तुलना कर सकते हैं। यहाँ पर जो एनिलीन है उसके लिए आयनन स्थिरांक की वैल्यू होती है 4.27 point two seven into ten to the power minus ten, जबकि यूरिया उसके लिए यहाँ पर जो उसके आयनन स्थिरांक की वैल्यू होती है 1.3 point three into ten to the power minus fourteen, जो यह दर्शाता है कि यूरिया सबसे दुर्बलतम क्षारक में से एक है। यहाँ पर हम ये भी देख सकते हैं कि सभी दुर्बल क्षारक जो होते हैं वह जैसे कि अमोनिया है, जो भी है वह जल में जब इनको घोला जाता है तो जल में घुलकर ये प्रोटॉन ग्रहण करते हैं और प्रोटॉन ग्रहण करके साथ ही साथ OH माइनस आयन देते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर उदाहरण अमोनिया का ले सकते हैं। अमोनिया को जब हम जल में घोलेंगे तो यहाँ पर वह एक प्रोटॉन, क्योंकि क्षार की प्रवृत्ति होती है प्रोटॉन ग्रहण करने की, तो यह एक प्रोटॉन ग्रहण करेगा और NH4 plus ion बनाएगा। साथ ही साथ यहाँ पर एक आयन हमें नेगेटिव आयन मिलेगा, हाइड्रोक्सिल आयन, OH माइनस आयन। तो इस तरह से विभिन्न दुर्बल क्षारकों के आयनन स्थिरांक की तुलना करके हम कंपेयर कर सकते हैं कि कौन कम क्षारकीय होगा या कौन प्रबल क्षारकीय होगा।
आइए अब हम जानते हैं कि अम्ल सामर्थ्य यानी कि के ए और किसी क्षारक के सामर्थ्य के बी के बीच किस प्रकार का संबंध होता है। यहाँ पर हम बता दें कि के ए तथा के बी ये दोनों ही किसी भी संयुग्मी अम्ल क्षार युग में एक दूसरे में सरलतम रूप से संबंधित होते हैं। इसमें से यदि किसी एक की वैल्यू हमें पता हो तो हम दूसरे की वैल्यू प्राप्त कर सकते हैं। उसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर ले रहे हैं एक, मान लीजिए हमारे पास है अमोनियम आयन, जिसे हम जल में घोलते हैं तो चूंकि यहाँ पर अमोनियम आयन NH4 plus ion है तो यह अम्ल की भांति व्यवहार करेगा और यहाँ पर चूंकि जल हो गया है और जल यहाँ पर क्षारक की भांति व्यवहार करेगा। अमोनियम आयन एक प्रोटॉन त्याग कर अपने NH3 यानी कि संयुग्मी क्षार में परिवर्तित हो जाएगा, जबकि जो जल है जो कि यहाँ पर क्षारक के रूप में कार्य कर रहा है यह एक प्रोटॉन ग्रहण करके संयुग्मी अम्ल में परिवर्तित हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर यह H3O plus ion में परिवर्तित हो जाएगा। अब इसके लिए यदि हम Ka की वैल्यू ज्ञात करते हैं तो Ka की वैल्यू इस प्रकार से होगी, हाइड्रोनियम आयन की कंसंट्रेशन इनटू अमोनिया की concentration divided by ammonium ion की कंसंट्रेशन। और यहाँ पर हम जल की कंसंट्रेशन को नहीं लिखेंगे क्योंकि हम जानते हैं कि जल की कंसंट्रेशन में कोई खास परिवर्तन नहीं होता है। और जब हम इस Ka की वैल्यू ज्ञात करते हैं तो ये वैल्यू हमें प्राप्त होती है 5.6 point six into ten to the power minus ten. अब इसे पलटकर हम दूसरी तरह से लिखते हैं। यदि यहाँ पर अब हम अमोनिया लेते हैं और अमोनिया को जल में यहाँ पर विलय करते हैं तो अमोनिया चूंकि अब यहाँ पर यह एक क्षारक की भांति कार्य कर रहा है तो इससे जो जल है वह एक अम्ल की भांति कार्य करेगा। अमोनिया एक प्रोटॉन ग्रहण करके अपने संयुग्मी अम्ल अमोनियम आयन में परिवर्तित हो जाएगा, जबकि जो जल है वह जल का अणु चूंकि यहाँ पर एक अम्ल की भांति कार्य कर रहा है, एक प्रोटॉन त्याग कर अपने संयुग्मी क्षार OH माइनस में परिवर्तित हो जाएगा। पुनः इसके लिए जब हम Kb की वैल्यू प्राप्त करेंगे तो Kb is equal to हमें मिलेगा अमोनियम आयन की कंसंट्रेशन इनटू हाइड्रोक्सिल आयन की कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाय अमोनिया की कंसंट्रेशन, जिसकी वैल्यू हम पता करते हैं तो यह हमें प्राप्त होती है 1.8 point eight into ten to the power minus five. अब इन दोनों ही इक्वेशन को जब हम जोड़ते हैं तो जो हमें नेट इक्वेशन मिलेगी, देखिए जो जब हम दो इक्वेशन को जोड़ते हैं तो वहाँ पर जो भी इक्वल के पहले और इक्वल के बाद में जो भी सेम स्पीसीज होती हैं वो कैंसिल हो जाती हैं। तो यहाँ पर अभी भी हम देख रहे हैं कि दोनों तरफ अमोनियम आयन है वो कैंसिल हो जाएंगे लेफ्ट साइड में और राइट साइड में, और इस तरह से लेफ्ट साइड में हमारे पास मिलेंगे दो जल के अणु यानी कि two H two O reversible. यहाँ पर हमें राइट साइड में मिलेंगे हाइड्रोनियम आयन और साथ ही साथ यहाँ पर होंगे हाइड्रोक्सिल आयन, क्योंकि जो राइट साइड में और लेफ्ट साइड में जो अमोनिया के अणु थे वो भी आपस में कैंसिल हो गए हैं। तो जब हम नेट इक्वेशन निकालते हैं तो नेट इक्वेशन हमें मिलेगा two H two O reversible H three O plus ion plus O H minus ion. इस तरह से हमें इक्वेशन प्राप्त होती है। और हम जानते हैं कि यहाँ पर जब हम इसका के डब्ल्यू निकालेंगे तो ये जो के डब्ल्यू ये is equal to होता है हाइड्रोनियम आयन की कंसंट्रेशन इनटू हाइड्रोक्सिल आयन की कंसंट्रेशन, और इनका गुणनफल जब हम निकालेंगे, इसकी जो वैल्यू निकालते हैं वो होती है one point zero into ten to power minus fourteen molar या मोल प्रति लीटर। तो इस तरह से यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दोनों ही जो इक्वेशन थे, पहला जो इक्वेशन था यानी कि जो के ए की वैल्यू थी और इस के बी की वैल्यू, इसका जब हम गुणनफल निकालते हैं, इसे हम संख्यात्मक रूप से भी हम देख सकते हैं। यहाँ पर हम के ए की वैल्यू रखते हैं, के ए की वैल्यू यहाँ पर जो हमें फार्मूला मिला था वो था हाइड्रोनियम आयन की कंसंट्रेशन इनटू अमोनिया की concentration divided by ammonium ion की कंसंट्रेशन। इसमें हम गुणा करते हैं के बी की वैल्यू से। के बी की वैल्यू हमें मिली थी अमोनिया, अमोनियम आयन की कंसंट्रेशन इनटू हाइड्रोक्सिल आयन की कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाय अमोनिया की कंसंट्रेशन। अब हम इनकी जगह पर जो संख्यात्मक मान हमें पता हुए थे वो रख देते हैं। तो यहाँ पर के ए का जो संख्यात्मक मान हमें मिला था वो था 5.6 point six into ten to the power minus ten, जबकि के बी का जो संख्यात्मक मान हमें मिला था वो मिला था one point eight into ten to the power minus five. और यदि हम इन दोनों को गुणा करते हैं, इन दोनों को कैलकुलेट करते हैं, तो हमें जो फाइनल वैल्यू मिलती है वह मिलती है one point zero into ten to the power minus fourteen molar के, जो कि के डब्ल्यू के बराबर है। तो इस तरह से हम एक सामान्यीकरण यहाँ पर कर सकते हैं कि जब भी किसी दो या दो से अधिक अभिक्रियाओं को जब हम जोड़ते हैं तो जो नेट साम्यावस्था स्थिरांक हमें प्राप्त होता है वह प्रत्येक अभिक्रिया के साम्यावस्था स्थिरांकों के गुणनफल के बराबर होता है। जैसे कि यहाँ पर जो के नेट हमने निकाली है, मान लीजिए हमने तीन से चार अलग-अलग अभिक्रियाओं के लिए साम्यावस्था स्थिरांक निकाले हैं तो उनके लिए जो नेट साम्यावस्था स्थिरांक होगा, के नेट का मान होगा, वह पहली अभिक्रिया के साम्यावस्था स्थिरांक इंटू दूसरी अभिक्रिया के साम्यावस्था स्थिरांक इंटू एन अभिक्रियाओं के साम्यावस्था स्थिरांक के गुणनफल के बराबर होगा। वहीं पर यदि हम अम्ल क्षार युग्म की बात करते हैं, संयुग्मी अम्ल क्षार युग्म के लिए यदि हम निकालते हैं तो वहाँ पर भी हमें एक वैल्यू मिलेगी के ए की, दूसरी वैल्यू मिलेगी के बी की। तो जो के ए और के बी इनका जो गुणनफल होगा वो के डब्ल्यू के बराबर होगा, जिसे अभी हमने उदाहरण के द्वारा देखा है। इसे हम एक और उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक स्पीसीज है, एक जिसे हम क्षार, जिसे हम जल में विलय करते हैं। यह जल में विलय होने पर जो बी स्पीसीज है वह एक प्रोटॉन ग्रहण करेगी और बी प्लस बनाएगी। साथ ही साथ यहाँ पर हमें ओ एच माइनस आयन मिलेंगे। जब हम इसका के बी वैल्यू निकालेंगे तो ये हो जाएगी बी एच प्लस की कंसंट्रेशन इंटू ओ एच माइनस की कंसंट्रेशन डिवाइडेड बाय बी की कंसंट्रेशन। इसी तरह से अब इस अभिक्रिया में हम H plus ion का गुणा करेंगे और H plus ion से भाग भी देंगे इसे। तो यहाँ पर हम देखेंगे जो Kb की नई वैल्यू हमें प्राप्त होगी तो Kb is equal to हमें मिल जाएगा BH plus की कंसंट्रेशन इंटू OH माइनस की कंसंट्रेशन इंटू H plus की कंसंट्रेशन, क्योंकि हमने H plus का यहाँ पर गुणा किया है। उसी तरह से नीचे जो वैल्यू हमें मिलेगी वो होगी B की कंसंट्रेशन इंटू H plus की कंसंट्रेशन, क्योंकि हमने H plus की कंसंट्रेशन को यहाँ पर डिवाइड भी किया है। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यहाँ पर एक हमें वैल्यू मिल रही है जो Kb में जो ऊपर की तरफ है वहाँ पर OH माइनस की कंसंट्रेशन भी है और H plus की कंसंट्रेशन भी है। और हम जानते हैं कि जो OH माइनस की कंसंट्रेशन और H plus की कंसंट्रेशन का जब गुणा करते हैं तो हमें प्राप्त होता है Kw, यानी कि हमें Kb is equal to प्राप्त हो जाएगा Kw और नीचे हमारे पास है B की कंसंट्रेशन इंटू H plus की कंसंट्रेशन, तो यहाँ पर हमें इसमें मिल जाएगा Ka की वैल्यू। तो इस तरह से पुनः यदि हम इसे रीअरेंज करते हैं तो हमें प्राप्त हो जाएगा Ka into Kb is equal to Kw। तो इस तरह से एक दूसरी विधि के द्वारा भी हम यह स्पष्ट कर सकते हैं या इसे सिद्ध कर सकते हैं कि जो संयुग्मी अम्ल क्षार युग्म होते हैं उनके आयनन स्थिरांकों का जो गुणनफल होता है वह के डब्ल्यू के बराबर होता है। उनके दोनों के आयनन स्थिरांकों के जो नेट आयनन स्थिरांक का मान होता है वह के ए के आयनन स्थिरांक और के बी के गुणनफल के बराबर होता है।